नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात कुमार, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे नए फ्रेश वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आपको मंडे के लिए बेस्ट स्ट्रैटेजी बताने वाला हूं bank nifty और Nifty की। दोस्तों यूएस का मार्केट थोड़ा सा अप है, तो हमको मंडे के सेशन में क्या करके चलना चाहिए, क्या हम सेल ऑन बाउंस करेंगे या बाय ऑन डिप करेंगे, ये सब मैंने बताया है आज की इस वीडियो में। अच्छा, इसी के साथ मैंने एक ऑप्शन ट्रेड दिया है आप लोगों को, तो वो जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना पड़ेगा। एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, हम और हमारी टीम बहुत मेहनत करती है आप लोगों के लिए नई नई वीडियोस लाने के लिए, तो हमारे लिए एक लाइक और कमेंट कर दीजिएगा वीडियो देखने से पहले। देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों हम आ चुके हैं bank nifty के चार्ट पे। सो bank nifty अभी क्या है, फ्राइडे के सेशन में एक रिट्रेसमेंट कैंडल बना के गया है। देखो, चूंकि ऑब्वियस सी बात है, जब बहुत बड़ी फॉल आती है तो उसके बाद एक रिट्रेसमेंट जरूर आता है। एक चीज आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नाउ अभी भी हमारी जो स्ट्रैटेजी है सेल ऑन बाउंस है, ठीक है। देखो अभी bank nifty रेजिस्टेंस लेवल के आसपास है, that means तैंतीस हजार एंड thirty two thousand nine hundred का हमारा दोस्तों क्या है, ये सब सेलिंग जोन है, राइट। इसके आसपास अभी है, आराम से सेल करके चलेंगे। क्या करके चलना है, let me explain you. Bearish hammer बनेगा, बियरिश हैमर का लो टूटेगा, शॉर्ट सेल करके चलना और यहाँ का आप एसएल रख लीजिएगा, ठीक है। नीचे साइड टारगेट होंगे thirty two thousand six fifty and thirty two thousand five hundred का हमारा दूसरा टारगेट होगा। यहाँ पे काम कर सकते हैं ऑप्शंस में आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, आप 33,000 का आप पुट ऑप्शन खरीद सकते हैं 23 जून वाली एक्सपायरी का, बढ़िया रिटर्न दे देगा आपको। सो, रणनीति मैंने आपको बता दी है। और अगर आपको ध्यान होगा, मैंने हमारी यूट्यूब वीडियो में भी यही बोला था कि आपको सेल ऑन बाउंस करके चलना है, और मैंने आपको TELEGRAM CHANNEL पे आपको पुट ऑप्शन दिया था I guess 20, और दोस्तों मैंने आपको TELEGRAM CHANNEL पे पुट ऑप्शन दिया था बत्तीस आठ सौ का, जबरदस्त रिटर्न हमको देखने को मिला था उसमें। ये है स्ट्रैटेजी bank nifty की। दोस्तों bank nifty में मैं बाइंग में नहीं हूं, ठीक है। बाइंग अगर चार्ट्स पे मेरे को दिख जाएगी कन्विंसिंगली तो मैं आपको बाइंग का ट्रेड दूंगा, otherwise we would like to go sell on every bounce, because लोग अभी सौदा से दोस्तों निकलना चाह रहे हैं, ठीक है, अभी हर लेवल से बेचना चाह रहे हैं। और एक क्रिटिकल देखो हर्डल ये भी है, तैंतीस एक सौ का भी क्रिटिकल एक हर्डल रेजिस्टेंस है, यहां भी आता है, शॉर्ट करके चलना। दोस्तों stock market में 95% लोग पैसा गंवा रहे हैं। दोस्तों मेनली क्या प्रॉब्लम होती है लोगों को कि जहां पे स्टॉक बाय करते हैं वहां से स्टॉक नीचे आ जाता है, और जहां पे स्टॉक सेल करते हैं वहां से स्टॉक ऊपर चले जाता है। ट्रेडिंग में केवल 1 और 2% लोग पैसा बना पा रहे हैं, बाकी हर दिन दोस्तों लोग अपने कैपिटल को वाइप आउट कर रहे हैं। बट दोस्तों जो मैं चीज आपको बताने जा रहा हूं, अगर आप ये फॉलो करते हैं तो आपको इंट्राडे में लॉस नहीं प्रॉफिट होगा, और आप एक प्रो ट्रेडर और एक प्रोफेशनल इन्वेस्टर बन सकते हैं। गाइस मैं आप सभी के लिए लेके आया हूं हमारा कंप्लीट stockmarket कोर्स, जहां पे आपको Best strategy for intraday, best strategy for short term swing and positional trading, कैसे multi bagger stock find out कर सकते हैं, इसी के साथ आपको फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस भी सीखने को मिलेगा। दोस्तों मतलब पूरा एक कंप्लीट पैकेज होने वाला है stock market का। दोस्तों साइड में आपको हमारे पूरे कोर्स कंटेंट दिख रहे होंगे। दोस्तों इस क्लास में आपको बहुत सारे स्पेशल बेनिफिट मिलते हैं। पहला बेनिफिट ये मिलता है कि आपको मेरे साथ लाइव ट्रेडिंग करने का मौका मिलेगा। दूसरा, आपको 24/7 का कंसल्टेंट सपोर्ट मिलने वाला है। दोस्तों इसी के साथ आपको लाइफ लॉन्ग सपोर्ट मिलने वाला है। मैं चाहूंगा अगर आप इस क्लास में एनरोल करवाना चाहते हैं, नीचे दिया गया नंबर है, आप उस पर कॉल करिए, हमारी टीम से बात करिए और अपनी सीट को रजिस्टर्ड करवाइए। आइए हम चलते हैं Nifty के चार्ट पे। दोस्तों देखो Nifty तो हमको और कमजोर दिख रहा है बेसिकली, ठीक है। Nifty भी देखो एक बड़ी फॉल के बाद जस्ट रिट्रेसमेंट लिया है, जस्ट रिट्रेसमेंट लिया, ध्यान रखिएगा हमको सेल ही करके चलना है अभी भी। अब सेल कैसे करके चलना है, सेम bank nifty वाला रणनीति दोस्तों, लेट मी एक्सप्लेन यू. हमको बाउंस अगर दिखता है कहां तक, 15,400, 15,500 एंड 15,600 के आसपास तक अगर बाउंस दिखता है तो हमको सेल करके चलना है, correct, for the target of, अगर मान लीजिए मैं आपको एग्जांपल जैसे देता हूं, हमारा bank nifty है 15,450 के आसपास हमको अगर bank nifty दिखता है तो वहां पे बियरिश हैमर बनेगा, लो टूटेगा, सेल करके चलना है for the target of 15,400 and 15,350 का दूसरा टारगेट होगा। यहाँ पे आप 15,500 का पुट ऑप्शन खरीद सकते हैं 23 जून वाला गाइस। ये है रणनीति हमारी। बाकी देखिए एग्जैक्टली कितना बाउंस आएगा ये किसी को आइडिया नहीं है, राइट, इसीलिए हम वेट एंड वॉच करेंगे। ऊपर हैमर बनेगा तभी हम अपने सौदे को एग्जीक्यूट करके चलेंगे, करेक्ट। बाकी देखो Nifty में एक सपोर्ट है ये वाले, अगर Nifty का ये सपोर्ट टूटता है, ये सपोर्ट है यार 15,250 का अगर लेवल सस्टेन होता है दोस्तों, एक हमको एक कंटिन्यूएशन मूव हमको देखने को मिलेगा Nifty में। सो रणनीति मैंने आपको बता दी है। अभी देखो जस्ट एक कंसोलिडेशन कर रहा है, एक हमको डाउन मूव और देखने को मिलेगा, क्योंकि Nifty गिर कैसे रहा है, देखो रेंज बनाया नीचे गिरा, रेंज बना रहा है नीचे गिर रहा है। दोस्तों ये पैटर्न का एनालिसिस आपको कैसा लगा है मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा, ठीक है ना। सो गाइस हमको शॉर्ट सेल करके चलना है Nifty bank nifty में। आइए जानते हैं अपना पहला स्टॉक दोस्तों। देखिए अब चूंकि मार्केट गिरेगा तो स्टॉक्स भी गिरेंगे, उसी में हम मैं आपके लिए लेके आया हूं एक एलआईसी का स्टॉक जो उसकी शॉर्ट सेल करके चलना है। bank nifty Nifty गिरेगा, ऑफकोर्स ये भी लपेटे में आ जाएगा, ये भी गिरेगा। तो हमको देखो रेंज बना था, रेंज का ब्रेकडाउन हो चुका है। पांच मिनट के चार्ट पे आना है, क्या करके चलना है, देखो डे लो कितना है भाई सिक्स हंड्रेड फिफ्टी का, सिक्स हंड्रेड फिफ्टी के नीचे सेल करके चलना है, sell below for the target of six forty four, six forty का दूसरा टारगेट होगा। यहाँ पे सिक्स फिफ्टी थ्री का आप एसएल रख लीजिएगा। ऑल राइट, सेकंड स्टॉक जानते हैं दोस्तों। इससे पहले मैं आपको ना हमारे TELEGRAM CHANNEL पे लेके आना चाहूंगा। मैं प्राउडली कहता हूं कि हम बेस्ट ट्रेड देते हैं और हम आपके चेहरे पे खुशी लाते हैं। दोस्तों हमने आपको bank nifty के देखो सेलिंग जोन दिए थे, तगड़े हिट हुए। Bank nifty, अ, 32,800 से ऑल द वे 32,550 तक आया था। दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहां मैंने 32,700 का पुट ऑप्शन दिया था जिसमें हमको बड़ा अच्छा रिटर्न देखने को मिला। मेरे को आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आपने ये पुट ऑप्शन लिया था कि नहीं लिया था। और उसके बाद मैंने आपको एक नाइका का ट्रेड दिया था, शानदार रिटर्न दिया। मैं चाहता हूं कि आप लोग ज्वाइन हो जाएं और ल-, आप लोग, अ, इस टाइप के फ्री ट्रेड्स को अवेल करें, ठीक है। और चार्ट्स के पीछे का मैं रीजन भी शेयर करता हूं ताकि आप लोग बस यहाँ पे ट्रेड्स के लिए मत आओ, आप लोग सीखने के लिए भी आओ, ठीक है। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज्वाइन कर सकते हो और यार शेयर करो उन लोगों के पास जो लोग लिटरली सीखना चाहते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेड लेना चाहते हैं मार्केट में। एमएफएसएल सेल करके चलना है। What is the logic, let me explain you. Logic is bearish engulfing, ठीक है। 10 मिनट के चार्ट पे आ जाना है। We need to sell below this. देखो रेंज बना है, ये रेंज टूटेगा, सेल करके चलना है। 780, sell below 780 for the target of 773। Second target would be 765। यहाँ पे एसएल आप लगा लीजिएगा 784। ऑल राइट, लास्ट स्टॉक है हमारा पेटीएम। दोस्तों पेटीएम को बाय करके चलना है। मैं आपको इसको, इसके बारे में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, ठीक है। बेसिकली हम किसके ऊपर बाय करके चलेंगे, 648 के ऊपर। दोस्तों बाकी आज के लिए इतना ही। कल हमारी एक न्यूज वीडियो आ रही है जहां मैंने एक्सप्लेन किया मार्केट क्यों गिर रहा है और भी मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज कवर अप किए हैं। दोस्तों वीडियो, वीडियो को जरूर देखिएगा। बाकी दोस्तों अगर आपने वीडियो यहां तक देखी है तो लाइक शेयर करिएगा और चैनल को पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।